नमस्कार, स्वागत है आप सभी anganbari बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में आप सभी anganbari बहनों को 10.4 के नए अपडेट के बारे में जानकारी देने वाले हैं। जैसे कि पोषण ट्रैकर ऐप में फिर से एक नया अपडेट आ चुका है और वो अपडेट है 10.4 का। तो इस 10.4 के अपडेट में आपको दो नई चीज़ें देखने और सीखने को मिलेगी। साथ ही साथ आपको 10.3 का जो पिछला अपडेट आया हुआ था उसके बारे में भी जानकारी दूंगा। जैसे कि हमने 10.3 के अपडेट में आपको बताया था कि जो पोषण ट्रैकर ऐप है जिसमें सेविका खुद से किसी भी लाभार्थी को डिलीट कर सकती है, तो इसके बारे में हमने आपको जानकारी दिया था। हालांकि उस अपडेट को बताने के बाद बहुत सी anganbari बहनों का कमेंट आया हुआ था कि poshan tracker ऐप से हम लोग किसी भी लाभार्थी को डिलीट कर रहे हैं तो एक्चुअल में वो डिलीट नहीं हो पा रहे हैं। तो आज मैं आपको poshan tracker ऐप से किस प्रकार से किसी भी लाभार्थी को डिलीट करना है इसके बारे में भी बताऊंगा। तो वीडियो आप सभी anganbari बहनों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, आप लोग हमारे साथ जुड़े रहिए। हम आपको सारी जानकारी स्टेप बाय स्टेप बताएंगे, जिससे कि आपका जो समस्या है और जो पोषण ट्रैकर ऐप की नई अपडेट है उसके बारे में भी आपको जानकारी मिल सके। और आप सभी को हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और लगे कि इस वीडियो से हमें कुछ नया सीखने को मिलता है तो आप अन्य anganbari बहनों के साथ शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो आपको नया अपडेट जानने के लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद पोषण ट्रैकर लिख के सर्च करना है। सर्च जैसे ही करेंगे तो आपके सामने ऐसा ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ पर लिखा रहेगा अपडेट, तो आप लोग सिंपली अपडेट कर लीजिएगा। हम यहाँ पे इसको अपडेट कर चुके हैं। चलिए अब हम इसको ओपन करके आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो नया वाला वर्जन है वो 10.4 का नया वर्जन आ चुका है और इसमें आपको नई चीज़ें सीखने को मिलेगी। तो चलिए हम इसको फटाफट से अपना मोबाइल नंबर और एम पिन डाल के आपको आगे का प्रोसेस बताते हैं। तो हम यहाँ पे पोषण ट्रैकर ऐप में लॉगिन हो चुके हैं। लॉगिन होने के बाद आपको नया वाला अपडेट देखने के लिए यहाँ पे जो थ्री डॉट का ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, इस थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि एक नया अपडेट जुड़ चुका है जो है Beneficiary माइग्रेशन। तो यहाँ पे इस Beneficiary माइग्रेशन वाले पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि Beneficiary माइग्रेशन आखिर है क्या। जैसे कि अगर आप anganbari सेविका हैं और आपके पोषक क्षेत्र का कोई भी लाभार्थी दूसरे anganbari सेविका के पोषण ट्रैकर ऐप में जुड़ चुकी हैं और अगर एक्चुअल में आपके ही पोषक क्षेत्र के वो लाभार्थी हैं तो आप उसको अपने पोषक, पोषण ट्रैकर ऐप में वापस लाना चाहते हैं तो उसके लिए ये अपडेट आया हुआ है। आप लोग इजीली उस लाभार्थी को अपने पोषण ट्रैकर ऐप में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो अगर आपके पोषक क्षेत्र की कोई भी लाभार्थी दूसरे anganwadi सेविका के पोषण ट्रैकर में ऐड हो चुके हैं तो उसको वापस लाने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे जो migrate Beneficiary का ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं तो इस migrate Beneficiary वाले पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि मोबाइल नंबर ऑफ Beneficiary, यानी उस लाभार्थी का जो मोबाइल नंबर उस पोषण ट्रैकर ऐप में दिया गया है उस मोबाइल नंबर को यहाँ पे इंटर कर देना है। उसके बाद उस लाभार्थी का जो नाम है, आधार कार्ड पर जिस प्रकार से उस लाभार्थी का नाम है उसको यहाँ पे डाल देना है। डालने के बाद आपको सबमिट कर देना है। जैसे ही आप लोग सबमिट करेंगे तो उस लाभार्थी के मोबाइल पे एक ओटीपी जाएगा जो चार अंकों का होता है, वो ओटीपी आपको वहाँ पे डाल देना है। डालने के बाद फिर से सबमिट करेंगे तो आपका जो वो लाभार्थी है वो आपके पोषण ट्रैकर ऐप में वापस आ जाएंगी। और जो एक्चुअल में वो लाभार्थी आपके ही पोषक क्षेत्र के है तो आप आपको उससे संपर्क कर लेना है। संपर्क करने के बाद आपको ये डिटेल्स फिल करके आप लोग इस पोषण ट्रैकर में उस लाभार्थी को ऐड कर सकते हैं। तो चलिए अब हम आपको बताते हैं कि जो 10.3 का अपडेट आया हुआ था, जैसे कि जो लाभार्थी को हमको डिलीट करना था तो डिलीट नहीं हो पा रहा था, तो चलिए हम आपको डिलीट करके दिखाते हैं कि कैसे आप लोग उसको डिलीट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे Beneficiary वाले ऑप्शन पे हम लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो गर्भवती महिलाओं की जो सूची है उसको ओपन करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जो लाभार्थी है उसके बगल में यहाँ पे थ्री डॉट दिया गया है। इस थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि डिलीट Beneficiary का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है उसी पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये आपसे पूछ रहा है कि जो लाभार्थी है उसको वाकई आप लोग डिलीट करना चाहते हैं। अगर आप लोग एक बार डिलीट कर देते हैं तो उस लाभार्थी का जो डेटा है वो रिकवर नहीं होगा। हमने उस लाभार्थी का जो नाम वगैरह दिया है वो ऐसे ही ऐड करके दिखाया है ताकि आपको समझा सकें कि कैसे डिलीट करना है। वो एक्चुअल कोई लाभार्थी नहीं है, हमने सिर्फ ऐसे ही नाम जोड़ा है और उसको यहाँ पे डिलीट करके आपको दिखाएंगे। यहाँ पे जो हाँ वाला ऑप्शन दिया गया है उसी पे हमको क्लिक कर देना है। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो देखेंगे कि यहाँ पे देख देख सकते हैं कि रिकॉर्ड डिलीट सक्सेसफुली, यहाँ पे देख सकते हैं वो लाभार्थी यहाँ से ऑटोमेटिक हट चुका है। तो ये बहुत ही सिंपल है। anganbari बहनों को इससे थोड़ी सी परेशानी हो रही थी कि डिलीट नहीं हो पा रहा था, तो इसमें आपको ना ओटीपी डालना है ना कुछ भी डालना है, सीधे आप यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये जो जानकारी थी हमने आपको इस पोषण ट्रैकर ऐप की जो नई अपडेट थी और जो 10.3 का जो पिछला अपडेट था उसके बारे में जानकारी दिया है। उम्मीद करता हूं कि आपको इस वीडियो से काफ़ी अच्छी जानकारी मिली होगी। वीडियो आप सभी को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। आप सभी का हमारे साथ जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।